वाइश पिपल मैं आपको एक नियूर इंट्रेस्टिन ट्रिक बताने वाला हूं जो आपके हर एंड्रोइड फून में काम करेगा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपनी पिक्चर को DSLR की तरह बना सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ एक अप इंस्टॉल करना है जिसका नाम है आपको सिंप्ली आप्टर फोकस लिखना है यहां और अपने प्लइस्टोर में तो आपको यह मिल जाएगा आप फोकस लिखने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लिए अपने अंडॉईड फून में यह गाइस विडाओ वेस्टिंग अनी मोर टाइम सो लेट गेस्टार्ट तो फ्रेंड्स आपको इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है तो चले दोस्तों मैं इसे ओपन कर देता हूं आफ्टर फोकॉस को यहां पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं कैमरा अलबम या फिर प्रोजेक्ट तो कैमरा वह है जहांसे आप पिक्चर ले सकते हैं यू अरड़ी लेकर रखिया तो आप इसे अलबम में क्लिक कर लीजिए और उसके बाद आपको वह पिक्चर ओपन करनी है जो आप डी एसलर में कनवर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली मैं यहां से यह पिक्चर अडिटर करना चाहता हूं तो आप यहां से कंटीन्यू पर क्लिक क कंटीन्यू पर क्लिक कीजिए तो आपके पास इस तरह के पेज ओपन हो जाएगा तो दोस्तों यह देख लीजिए कि पिक्चर आपको पीछे बलॉर नजर नहीं आरही बलॉर तो देख लिए पीछे आशिक लिखा हुआ है तो आप एजी ली इसे इस तरीके से बलॉर कर सक ताके वीडियो लंबी ना हो तो सिंपली आपको इसे ट्रिम कर लेना है और उसके बाद आपको क्या करना है आपको नीचे वाला उप्शन वहां पे कलिक करना है और फिर क्या करना है आपको यहां पे इस तरीके से यह आपको कट लगाना है तो आपको कट लगाएंगे तो तो यह पिक्चर कट लगाने के बाद आपको यहां पे सारी अच्छे से अडिट कर लेनी है जब आप इसे अडिट कर लें आप नेक्स्ट पे कलिक कर सकते हैं तो मैं यहां पे आपको जल्दी में कुछ ट्रिक बता देता हूं यहाँ पे आप एजी ली जो है इसे सेलेक्ट करने के बाद आप जूम करके इसको अच्छे से क्रियेट कर लीजिएगा तो मैं इसे अब नेक्स्ट कर देता हूँ ताके वीडियो ज्यादा लंबी ना हो तो दोसो यहाँ पर मैं कर देता हूँ नेक्स्ट तो यह नेक्स्ट हो गई तो अब आपको थोड़ी सी बलॉर होती नजर आ रहे हैं या फिर आप ज्यादा करना जाते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिये तो दोसो यह आपकी पिक्चर फार से तो यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है motion blur तो आप वहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं या फिर आप जूम blur पे क्लिक कर सकते हैं तो देखिए दोस्तो आपके पीशे जितना भी पिक्चर आप वो जूम होगी तो इसी तरीके ते आप यहाँ पे क्लिक करके अपनी पिक्चर को सेव कर सकते हैं easily बिना कुछ time गवाए तो यहाँ पे आप पिक्चर को सेव करके अपने किसी भी social media पर upload कर सकते हैं Facebook, Instagram या पिर किसी और social media पर तो आज के लिए दोस्तों इतना ही मैं में लोग आपको एक नई और एक्साइटिंग वीडियो में मुझे याद रखेगा अपने लाइक्स और शेयर में और सबस्क्राइब करना न बोलिए क्योंकि मैं दोस्तों के लिए इस तरह की वीडियो ज़र लगता रहता हूँ तो थाइक्स के लिए अन्ड़ का लगता हूँ